नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनीत। आप देख रहे हैं वी बिल्ड क्रिएटर और आज हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से आप अपने YouTube channel को ग्रो कर पाएंगे और कितना समय लगता है एक नए यूट्यूबर को YouTube के ऊपर ग्रो होने के लिए। मिनिमम आपको कितना टाइम YouTube पर देना है, एक साल देना है, दो साल देना है या चार साल देना है, कितना मिनिमम समय लगता है एक चैनल को ग्रो करने के लिए और क्या इसके पीछे सच्चाई है और किस तरीके से आप अपने चैनल को चलाएंगे जिससे कि वो जल्दी ग्रो करेगा और मैक्सिमम जो वर्क है, मैक्सिमम जो टाइम है वो आपका कितना लगेगा और यदि आपको कई साल हो गए हैं तो क्या आपका YouTube channel ग्रो अप करेगा या आपको नया YouTube channel बना लेना चाहिए। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन को आज के इस वीडियो में हम शेयर करेंगे। तो सबसे पहले आपको जान लेना है, यदि आपने एक नया चैनल बनाया है और आप प्रोफेशनली वीडियोस बनाते हैं, यानी कि आपका पहले कभी चैनल रह चुका है और आपको वीडियो एडिट करना अच्छे से आता है, शूट करना अच्छे से आता है और आपका जो वीडियो है वो एक प्रोफेशनल लेवल का है, तो इस कंडीशन में आप जब भी चैनल को बनाते हैं और जब भी आप YouTube पर चैनल बनाकर वीडियो डालना स्टार्ट करते हैं तो आपके चैनल पर ऑडियंस जल्दी आती है और व्यूज़ भी जल्दी जल्दी आपको मिल जाते हैं। तो मिनिमम एक साल के अंदर जो आपका चैनल है वो ग्रो हो जाता है, क्योंकि ऑलरेडी आप प्रोफेशनल लेवल पर YouTube के ऊपर वर्क कर रहे हैं, आपको ऑलरेडी YouTube के ऊपर काम करना आता है, आपको टाइटल, टैगिंग, डिस्क्रिप्शन ये सब देना आता है अच्छे से, जिससे कि आपके जो वीडियोस हैं वो सर्चेज में जाएंगे और यहाँ पे सजेस्टेड में भी जा सकते हैं। तो इस कंडीशन में आपको मिनिमम एक साल आप मान लीजिए कि आपके चैनल को ग्रो होने में लग सकता है जब आप प्रोफेशनली वर्क करते हैं। लेकिन यदि ने अपना YouTube channel अभी बनाया है, बिल्कुल आप नए यूट्यूबर हैं, इससे पहले आपने YouTube पर कभी काम नहीं किया, आपका जो YouTube channel पर आपके वीडियोस हैं वो प्रोफेशनल लेवल के नहीं हैं, नॉर्मल स्टार्टिंग लेवल के हैं, बेसिक लेवल के हैं, आप प्रोफेशनल टच उनको नहीं दे पाते हैं, आपको टाइटल टैगिंग नहीं आती है, डिस्क्रिप्शन की इन्फॉर्मेशन आपको नहीं है, तो इस कंडीशन में कम से कम आपको एक साल तो सीखने में लग जाएगा और उस बीच में जो वीडियोस आप अपने चैनल पर अपलोड करेंगे वो मिनिमम व्यूज़ ही लेके आएंगे, यानी कि पाँच दस व्यूज़ ही आपके वीडियोस के ऊपर आएंगे, मैक्सिमम पचास सौ हो सकते हैं। लेकिन कंपटीशन बहुत है YouTube पर, अब एक से एक यूट्यूबर हैं, बहुत बड़े प्रसिद्ध यूट्यूबर्स भी हैं और सभी जो न्यू जनरेशन है आज के हिसाब से सभी YouTube पर आ रही है। तो यहाँ पर कंपटीशन आपको तगड़ा मिलता है। तो इस कंडीशन में अगर आप प्रोफेशनल लेवल के वीडियोस नहीं बनाते हैं तो YouTube के ऊपर आपको व्यूज़ जो हैं बहुत ही कम मिलेंगे और जो आपका एक साल होगा YouTube के ऊपर वो सिर्फ सीखने में, समझने में ही निकल जाएगा। फिर नेक्स्ट ईयर से जो आप काम करेंगे और आपके जो काम में निखार आता जाएगा तो धीरे धीरे व्यूज़ और सब्सक्राइबर भी बढ़ते जाएंगे। तो मिनिमम एक साल आप YouTube को स्टार्टिंग में देंगे, उसके बाद ही आपके पास रिज़ल्ट आता है कि आपका चैनल कितना ग्रो होगा और कितना टाइम आपको और चाहिए। तो सबसे पहले आपको जो सीखना है वो है टाइटल, टैगिंग और डिस्क्रिप्शन को किस तरीके से हमें देना है। और टाइटल, टैगिंग और डिस्क्रिप्शन के लिए एक स्पेशल वीडियोस मैं बनाने वाला हूं, जिसके अंतर्गत मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा कि टाइटल और टैगिंग और डिस्क्रिप्शन में किसी एक, एक टैग को फोकस करते हुए किस तरीके से डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, टाइटल लिखेंगे और उसकी टैगिंग की जाएगी। तो इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो आपके लिए बना दूंगा और उसको अपने चैनल पे अपलोड करूंगा, उसको आप ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा अगर आप नए यूट्यूबर हैं तो मिनिमम एक साल आपको सीखने में लगेगा और आप प्रोफेशनल लेवल के यूट्यूबर हैं तो वो जो एक साल होगा वो आपके चैनल को ग्रो होने में लगेगा। तो यहाँ पर मिनिमम आपको एक साल YouTube के ऊपर देना ही है और पेशेंस के साथ काम करना है। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।